अरे मेडम जड़ा रुकिये जी हाँ बोलो ये क्या मेडम पहले आप जब आती थी तो मुझे हमेशा शोर पे देती थी और अब ये शिर्फ दस उर पे तब मैं कवारी था फिर अब पचास उरुपे देने लगी क्योंकि तब मेरी शादी हो गई थी और उसके बाद पच्चीस उरुपे क्योंकि तब मेरा एक बच्चा हो गया था और अब शिर्फ ये दस रुपे क्योंकि अब मेरे दो बच्चे हैं तब ही तो तुम्हें दस रुपे दे रही हैं वा मेडम जी वा मज़ा आगया बात सुनके इसका मतलब आपके पूरे प्रिवार का खर्चा तो मेरे पेस उसे चल रहा था क्या आका फिर से कहना चलो छोड़ो मेडम जी रहने दो मैं तो सूबह से भूखा बैठा हूँ आपका गर तो सामने ही है मुझे दो रोटी लाके दे दो बगवान आपका बला करेगा देखो अभी तो मैं बजार जा रही हूँ बाद मैं आके ले जाना कोई बाद नहीं मेडम आप मेरा नंबर ले जाओ और मुझे मिस कॉल कर देना मैं आकर ले जाओंगा मिस कॉल की क्या जरूरत है जब रोटी बन जाएगी न तो मैं तुम्हें दो रोटी वटसप कर दूँगी तुम डाउनलोड करके खा लेना ए बगवान क्या जमाना आगे है रोटी यहां भी कब से वटसप होने लगी तब से वटसप होने लगी जब से विखारी फोन रखने लगे मैंडम जी वटसप पर सादियां भी हो जाती है क्या हाँ, शादियां हो जाती है तो मेडम जी, प्लीज, मेरी करवा दो ना पर किस से? अरे, आपकी बेहन से और किस से? मेरे साड़ा इसा मैंने क्या के दिया?